चोर तो आपने बहुत देखे होंगे लेकिन एक कैसा शातिर जो प्लेन से शेहर आता था और घरों से सोने चांदी के जेवरात पर हाथ साफ करके रफू चक्कर हो जाता था चोर की कई बारदातों में शामील इस बदमाश को पुलिस ने महराश्र के पूने से गिरफतार किया है चोर का नाम निरज्यादव है जो विलास्कूर का ही रहने वाला है जिसके पास साथ सो ग्राम सोना और सड़े चार किलो ग्राम चांदी जिसकी कीमत 31 लाग रुपे बताई जा रही है जिसे जब्द कर लिया गया है चोरी की वारदात को लेकर सरकंडा पुलिस काफी समय से चान बीन कर रही थी पुलिस ने चोर के साथ माल खरीदने वाले दो सराफा वेवसाईयों को भी पकड़ा है जिनके पास साथ सो ग्राम सोना और सड़े चार किलो ग्राम चांदी पूने से जब्द कर लिया है सोने चांदी का बजार मुले लग बग 31 लाख रुपे बताया जा रहा है चोर पूने से बिलासपूर फ्लाइट से चोरी करने के लिए आया करता था चोर से पूस्ताच करने पर उसने अपना नाम नीरज यादव निवासी बिलासा चोंक ठाना सिटी को अतवाली बिलासपूर बताया है पिछले 6-7 वर्षों से बिलासपूर में काफी समय से चोरी का माल पूने ले जाकर बेचता था साथ ही उसने पूलिस को बताया कि वे हमेशा बड़ी चोरी के फिराक में रहता था और रेकी कर चोरी करने पूने से बिलासपूर फ्लाइट से आया करता था नीरज यादव ने पूने में चोरी के गहने खरीदने वाले सराफा वेपारियों का नाम बताया आरोपी द्वारा लगबग 800 ग्राम सोने वर 2.5 किलो ग्राम के जेवर चोरी कर पूने में बेचा करता था जिसकी बरामदगी आवश्य थी सरकंडा पूलिस ने कारेवाही करते हुए नीरज ज्यादव का पूलिस रिमान लिया और मावले में पूलिस अधिक्षक प्रशान्त अगरवाल ने विशेश रुची दिखाते हुए माल की ब्रामदगी के लिए अतिरिक्त पूलिस अधिक्षक ओम परकाश शर्मा वर CSP कोतवाली विश्व दीपक्ति पाठी के परिवेक्षन में उपनरिक्षक फैजूर घोदा शहा के नितित्म में पूलिस चीम का गठन कर टीम को पूने रवाना किया गया पूने पहुचकर पूलिस चीम ने भीमा कोरे गांस्थी चोरी के माल खरीदने वाली सराफ़ विवसाय संतोष को लेकर और शंभाजी जादव को गिरफतार कर लिया इन तीनों आरोपियों को न्याय करिमांड कर न्यायाले पेश कर लिया गया है राजघराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज